ब्रेक के बाद आपका स्वागत है जिला सोलन में बिजली के कट लगतार बढ़ते ही जा रहे हैं बिजली के कटों से सोलन की जंता अब बूरी तरह से परिशान हो चुकी है लेकिन बिजली विभाग के बल घोशित कम और अघोशित कट जादा लगाने में लगा है थोड़ी थोड़ी देर बाद कट लगने के बज़े से शहरबासियों का इलक्ट्रोनिक सामान चलने लगा है लेकिन विभाग के अधिकारी हैं कि टांगों पर टांगे रख कर कुम्ब करनी नीन सो रहा है भाजपा नेता शायद भूल चुके हैं कि उन्हें सोलन की जनता की समस्याओं को हल करना चाहिए ताकि बे आने बाले चुनाबों में जनता से बोट की उमीद कर सके जिला सोलन में बिजले के कट लगातर बढ़ते ही जा रहे हैं बिजले के कटों से सोलन की जनता अब बुरी तरह से परिशान हो चुकी है लेकिन बिजली विवाग केवल गोशित कम और अगोशित कट जायदा लगाने में लगा है थोड़ी थोड़ी देर बाद कट लगने की बज़त से शहरवासियों को इलक्ट्रोनिक सामान चलने लगा है लेकिन बिजली विवाग के अधिकारी हैं कि टांगों पर टांगी रखकर कुम करनी निल्स सो रहे हैं बाशवा नेता शायद भूल चुके हैं कि उन्हें सोलन की जहनता की समस्याओं को हल करना चाहिए ताकि बे आने वले चुनाबों में जहनता से बोट की उमीद कर सकें जब पिजली के कटों के बारे में बाशवा जीला अधिक्ष आशुतोष बैद से पूछा गया तो उनका जबाब भी बड़ा हास्य प्रत दिखा उन्होंने कहा कि ये सोलन का स्थानीय मुद्दा है और उनका कार्या संगठन को देखना है स्थानीय समस्याओं पर स्थानीय बाशवा नेता पूरुप सांसत बिरिंदर कशिप, राजेश कशिप और खादी बोर्ड अधिक्ष पुरुश्यतम गुलेरिया अपनी नजर रखते हैं उन्होंने कहा कि आपने ये बात ध्यान में लाई है जिसको लेकर उनसे चर्चा की जाएगी बात करेंगे और ताकि ये समस्याओं का जल्दी से जल्दी निदान हो सके भनेवाद पूरुप कॉंग्रेस परदेश प्रवत का जग मोहन मलहुतरा ने बाश्वा की जिला अधिक्ष को गेरते हुए कहा कि बे जिला के अधिक्ष हैं पूरुप के जल्दी निदान हो रही परशानियों के प्रति अरसंबेदन शील है उन्हें जल्द शोलन की जन्दा को हो रही समस्याओं का हल निकालना चाहिए सोलन के लोग बहुत परिशान है यह जो अगोशित कट बिजली के यहां लग रहे हैं और बार बार ऐसे ठंड में बिजली जा रही है कभी 10 मिनट कभी 20 मिनट कभी 25 मिनट और पता ही नहीं लगता है कि कब आ गई और कितने वोल्टेज आई कई लोगों के कंप्यूटर खराब हो गए कई लोगों के टीवी खराब हो गए इन अगोशित कटों से सोलन की जनता बहुत परिशान है और ना इसकी और सरकार का ध्यान है और ना भारती जनता पार्टी के लोगों का जोगी सरकार में है जैसा मुझे पता चला है कि आज जब जिला भारती जनता पार्टी के अध्यक्षे इस मामले में बात की गई तो उन्होंने बड़ा अजीब सा जवाब दिया कि ये जो मामला है ये स्थानिय है ऐसा लगा कि वो पतानी सोलन जिला के अध्यक्ष है या हिमाचल प्रदेश के अध्यक्ष जो स्थानिय मुद्दा इसे बता रहा है वो सोलन जिला के अध्यक्ष है आज यहां बैठक के लिए आए थे और उन्होंने ये बात बड़ी उससे कह दे कि मुझे पतानी सामाजिक न्याई एबम अधिकारता मंतरी राचीफ सेचल ने कहा कि उनके ध्यान में भी बिजली के कटों को लेकर बात आई है जिसको लेकर बिजली विभाग के अधिकारें को आवशेक दिशा निर्देश दिये गए हैं अगोशित कट जो हैं वो लग रहे हैं इसमें विभाग से हमारी बात भी हुई है और प्रयास करेंगे अगर भाचपा और कॉंग्रेस के निता ऐसे ही फ्रेंडली मैच कहलेंगी तो सोलन की जनता को पेश आ रही समस्यों का समादान को निकालेगा सोलन की जनता को बिजली के कटों के चलते सोलन भी आज बिहाद से कम नजर नहीं आ रहा है हद तो ये है कि सोलन के कई क्षेत्रों में तो भारा भारा गिंटे कट लग रहे हैं फिर भी कॉंग्रेस और बाचपा के निता जाने क्यूंग खामोश हैं जिसके चलते सोलन की जनता का गुस्ता अब साथ में आसमान पर पहुँच रहा है और अब बै अपने आपको ठगा सा महसूस कर रहे हैं तो ये था आजन बर का कारिकरम कल फिर हाजर होंगे निगतिविदें के साथ आप ऐसे ही जुड़े रही है अजरे किसाथ नुशकर